Hello friends, welcome back to PC study channel. Friends, आज हम लोग बात करने वाले हैं ग्रामीण डाक सेवा 5th merit list के बारे में। दोस्तों, जैसा आप लोगों को पता है कि 4th merit list जो है 14 तारीख को जारी कर दिया गया है, तो अब 5th merit list कब तक आएगी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। साथ में हम बात करेंगे कि 48 डिवीजन ऐसे हैं जिसका अभी तक थर्ड मेरिट लिस्ट जारी नहीं हुआ है, तो कब तक उसका थर्ड लिस्ट जारी होगा और कितने जो है परसेंट में सिलेक्शन होने वाला है, कितना सीट पे जो है नेक्स्ट लिस्ट आने वाली है, राइट, क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेगा, सारी चीज़ें हम आपको यहाँ पे बताने वाले हैं। सो स्टार्ट करते हैं। बाकी चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, इससे आपको और भी हेल्पफुल वीडियोस मिलता रहे। सो सिंपली गूगल या क्रोम पे जाना, वहाँ पे सर्च करना है Pc Study, है ना। सर्च करने के बाद यहाँ पे आपको दिखेगा Pc Study, इस पे आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको मिल जाता है सर्च बटन, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे लिखना है आपको जीडीएस, है ना, जीडीएस हम यहाँ पे लिख के सर्च कर लेंगे। सर्च करने के बाद हम आएंगे यहाँ पे नीचे, तो यहाँ पे आपको दिखेगा GDS 48 division third merit list, और नीचे आओगे तो यहाँ पे आपको, अ, मिल जाएगी यहाँ पे 5th merit list, इस पे आपको क्लिक करना है ना। क्लिक करने के बाद हम नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बता देता हूँ, है ना। सबसे पहले बात कर लेते हैं 5th merit list के बारे में। दोस्तों, जैसा आप लोगों को पता है कि 14 तारीख को रिजल्ट आई है, तो देखो रिजल्ट आने के बाद नेक्स्ट जो लिस्ट आती है, है ना, जैसे फोर्थ लिस्ट आया तो फिफ्थ लिस्ट और फोर्थ लिस्ट के बीच में जो डिफरेंस होगा वो मिनिमम जो है 15 दिन का होता है, क्योंकि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, है ना, तो उसमें टाइम लगता है। उसके बाद फिर सारा जो है, अ, सीट को अच्छे से कलेक्ट करके फिर नेक्स्ट लिस्ट को जारी किया जाता है, तो इसलिए 15 दिन कम से कम लग जाता है। तो यदि बात करें तो लास्ट वीक ऑफ नवंबर मतलब 28, 29, 30 तक रिजल्ट आएगी। यदि नहीं आया तो फर्स्ट वीक ऑफ दिसंबर तक रिजल्ट पक्का जारी हो जाएगा, है ना। अब बात कर लेते हैं 48 डिवीजन का। देखो 48 डिवीजन का जो, अ, अभी तक थर्ड लिस्ट नहीं आया है, उसका रीजन क्या है कि वहाँ पे इलेक्शन हो रहा है ना, तो इलेक्शन जो है 20 तारीख को कंप्लीट हो जाएगी। तो जैसे ही इलेक्शन कंप्लीट होता है उसके बाद 1 2 3 दिन लगेगा काउंटिंग करने में, उसके बाद उसका रिजल्ट आएगा, है ना, इलेक्शन का। जैसे रिजल्ट आएगा उसके 2-3 दिन बाद यानी कि 27-28 तक, अ, हम बोल सकते हैं कि आप लोगों की रिजल्ट जो है वो जारी होगी, है ना। इतना जान लो, 27-28 तक, अ, 48 डिवीजन का थर्ड मेरिट जारी हो जाएगा। साथ में झारखंड का भी जारी होगा जो थर्ड लिस्ट पेंडिंग में है, और महाराष्ट्र का भी, अ, थर्ड लिस्ट जारी होगा, ठीक है ना।
सैलरी आपको पता है कितना होता है। नीचे आते हैं, यहाँ पे हम कट ऑफ की बात करते हैं। यदि जनरल हो तो 93 से 100, फिफ्थ मेरिट की बात कर रहा हूँ, है ना, क्योंकि कट ऑफ आया जा रहा है 93 से 100 जनरल के लिए। ओबीसी के लिए 90 से 98, एससी के लिए 86 से 95, एसटी के लिए 83 से 94, ईडब्ल्यूएस के लिए 91 से 97। ये आपका ओवरऑल फिफ्थ मेरिट लिस्ट के लिए कट ऑफ हो गया। थर्ड की यदि बात करें तो 97 से 100 जनरल के लिए, 94 से 100 ओबीसी के लिए, एससी के लिए 90 से 98, एसटी के लिए 88 से 97, ईडब्ल्यूएस के लिए 93 से 99। तो ये आपका जो है कट ऑफ हो गया, है ना। अब हम आते हैं यहाँ पे डॉक्यूमेंट लिस्ट के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले आपको जो है डॉक्यूमेंट लेकर के जाना होगा, जैसे कि आपको मेल आया होगा, है ना, कि डॉक्यूमेंट में आपको जो है सॉरी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आपको बुलाया जा रहा है, है ना। तो वो जो मैसेज आता है, ईमेल आता है, उसका फोटोकॉपी लेकर आपको जाना पड़ेगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम। उसके बाद Aadhaar card, PAN card, caste certificate, income certificate और यहाँ पे रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट होना चाहिए, गलती से कास्ट सर्टिफिकेट हो गया। Character certificate, passport size photograph, tenth marksheet लेके जाना है और टेंथ का एडमिट कार्ड, ठीक है ना। तो ये ओवरऑल हो गया। बाकी यहाँ पे रिजल्ट आएगी तो यहाँ से चेक कर सकते हो। तो दो लिंक दिया गया है फिफ्थ मेरिट लिस्ट को चेक करने के लिए और थर्ड का चेक करना तो उसके लिए भी दो लिंक दिया गया, दोनों में से किसी पे क्लिक करके आप चेक कर सकते हो। तो ओवरऑल यही था, कोई भी डाउट है आप कमेंट करो। सो मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ। So thank you so much, thank you.